हेलो गाइस बेलकम बैक माई यूट्यूब चैनल आज मैं अपने चैनल पर लाई हूँ बीएड का प्रिविएस पीपर ये फर्स्ट पीपर है बीएड में दो पीपर होता है ये में फर्स्ट पीपर इसमें लैंग्वेजेज हैं और रीजनी के क्वेश्चन चाहेंगे और य किरैट के यहां से स्टाड तर होता है हमारे है इहां पर है लैंग्वेज टेस्ट है हिंदी लैंग्वेज है कि यहां बिखी कहां pregunta के है हिंदी लैंग्वेज के कि यहां पर ठाटी questions है घ्रिटिए ज्यादतर इसमें मैं कभी-कभी जादार हमारे राइटर के नाम पूछ लेता है यह चीज को बहुत जादा दियान से किस ने लिखा है किस राइटर की कभीता है यह देखिए इसमें जादतर इसमें राइटर ही पूछा है कि यहां 50 questions हैं Hindi language की और यह हमारी बासा इंग्लिज सेकंड लेंग्वेज इंग्लिज है यहां पर यहां ऐसा कुछ नहीं है कि हमें इंग्लिज और हिंदि दोनों करना है यहां पर option नहीं है कुछ भी यह हमारी इंग्लिज लेंग्वेज हो गई यहां ग्रामर के questions और फ्लिंग डाव्लैंग्स यहां सभी टैप के questions है और यहां देखिएगा पैसेज है इसमें से हमें questions चार्ट नहीं है वह उस्वारी answer चार्ट नहीं है आप सनल पेपर आता है हमें वर मेर सीट भननी होती है इसके भी इंग्लिज के विप्टी क्वेश्चन से हैं आपडे और यह जनर नाल्यज एंड रीजिनिंग दोनों के मिक्स आते हैं फिप्टी क्वेश्चन से जनर नौलेज और रीज्निंग के कहीं कर दो जब पन्हें दो प्रेश बड़गा गिस वैसा भाला यहां झाल जब चलिज ए लोग्षा का दो जार गिस है जाए कि बड़ कि अत्ता जब पन्हें है यहां पर हमारी टीचिंग एंप्रिक्यूड है सिक्षन योगिता एक्टिचूड यहां पर इसके भी हमारे फिट्टी क्वेशन आते हैं जाट में ठाटी मोगिता झाल को पहां बना स्दाव ठेको 정부는 York City झाल कि झाले को तो इज ज़ गूनी झाल को था पो नह कि उना सहे पोद को बंदो झाल ऐस्ट कि ईकिषिए। झाल कि औरा है झाल कि ठय container कि प 10 घर नह सतो है यहां देखिएगा हमारे कितने हैं हिंदी इंग्लिस और रीजनिंग और शिक्षन योगिता यह चार सब्जेक्ट आते हैं इसके अंदर और यह हमें सभी यहां कोई आप्शनल नहीं होता है सभी हमें मैट्र करने होता है感endo 150 मारक्स का यह इसको सभी बच्चों के लिए सेम होता है फस्ट पेपर सभी के लिए सेम होता है जया हो आड़ साइड या संजन यहां पर हमारी बॉक्लेट का जो कोड होता है होते हैं सबसुरों सब्सक्राइब ऐने करें सब्सक्राइब करना होता है ज्यांस होएं तो तो दूसरे का भी फर्ष्ट सही होगा ऐसा कुछ नहीं होता है बट इसमें सभी के आगे पीछे कॉश्चन्स होते हैं तो इसलिए इसे थोड़ा ध्यान से करना होता है और ऐसी ओमार सीट है यह एक हमारी वहां पर ओरिजनल वाली जमा हो जाती है एक हमें यहां मिल जाती है पार सेकिंड में कुछ टाइम बाद अप्लॉट करती हूं थैंक यू सो मच